Good morning my dear students. Students, exercise 4.2 हमारी जो चल रही थी उसका आज हम सेकंड क्वेश्चन करने वाले हैं। सेकंड क्वेश्चन के दो पार्ट हैं दोस्तों। फर्स्ट पार्ट आपके सामने है, पहले स्टेटमेंट का मीनिंग समझेंगे, फिर हम क्वेश्चन को आगे बढ़ाएंगे दोस्तों। तो क्वेश्चन की स्टेटमेंट पढ़नी बहुत ज़रूरी है, ध्यान से देखिए आप क्वेश्चन नंबर सेकंड की first statement. John and jivanti, दो जने हैं, John and jivanti together have 45 marbles. देखो भाई दो जने हैं, इन दोनों के पास टोटल Marbles कितनी है, 45 Marbles हैं, ठीक है। Both of them lost 5 marbles. John ने भी 5 और jivanti ने भी 5 मार्बल उनकी क्या हो गई, लोस्ट हो गई each. And product of number of marbles now have is 124। अब उनके पास जितनी जितनी Marbles बची है ना, उनका जो प्रोडक्ट है वो कितना है मेरे दोस्तों, वो है 124। तो हमें क्या करना है, find the number of marbles in starting they were having. भाई स्टार्टिंग में उनके पास कितनी कितनी Marbles थी वो हमें फाइंड करनी है। तो दोस्तों यहाँ इसका मैं सॉल्यूशन आपके सामने लिख रहा हूँ, बिल्कुल इजी वे में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। दो जने हैं, एक तो John है और एक jivanti है, तो दोनों की Marbles को लेट कर लेते हैं। तो मैं सबसे पहले लेट करूंगा John have the marbles. भाई John के पास हमने लेट कर लिया कि x Marbles हैं। John के पास कितनी Marbles लेट कर ली हमने, x। अब एक बात ध्यान से देखिए, तो jivanti के पास कितनी Marbles होंगी? अगर John के पास x हैं दोस्तों तो jivanti के पास कितनी होंगी? देखो टोटल कितनी है, 45। टोटल कितनी है, 45। 45 में से कुछ Marbles तो John के पास हैं। X का मतलब कुछ, चाहे मान लो 10 है, चाहे 5 है, चाहे 15 है, चाहे कुछ भी। तो 45 में से कुछ Marbles John के पास है, बाकी बची हुई किसके पास होंगी भाई, jivanti के पास। और बची हुई का मतलब क्या है, जो माइनस करने के बाद रह जाएंगी, यानी कि jivanti के पास क्या है, 45 माइनस एक्स। टोटल में से जो John वाली है वो माइनस कर देंगे तो किसकी Marbles आ जाएंगी हमारे पास, jivanti की Marbles आ जाएंगी, ठीक है ना दोस्तों। तो ये John आ गया, ये jivanti आ गई, दोनों की वैल्यूज आ गई हमारे पास। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, both of them lost 5 marbles, दोनों ने 5-5 Marbles जो है अपनी लोस्ट कर दी। अब इस बात को आगे बढ़ाते हैं। देखो जब John, यहां एक हेडिंग टाइप लगा लेते हैं, लिखेंगे आफ्टर लूजिंग 5 Marbles ईच. भी दोनों में से हर कोई अगर पांच पांच मार्बल का लॉस करेगा तो क्या होगा? तो देखो उसके बाद John के पास जो बचेंगी दोस्तों वो बचेंगी x माइनस फाइव। भाई x उसके पास पहले थी, उसमें से उसने पांच क्या कर दी, कम कर दी, लूज कर दी। और इसी तरीके से जो jivanti है, jivanti के पास भी क्या हो जाएंगी, पहले कितनी थी 45 माइनस एक्स, तो 45 माइनस एक्स माइनस फाइव, जो वैल्यू पहले थी उसमें से 5 माइनस और हो जाएगा, तो यहाँ बच जाएगी 40 माइनस एक्स, ठीक है ना। अब ये हमारे पास John की वैल्यू है और ये हमारे पास क्या है, jivanti की वैल्यू है। अब हम क्वेश्चन जैसा कह रहा है वैसा करेंगे दोस्तों। क्वेश्चन कह रहा है product of the numbers of the marble they now have is 124। भाई ये नंबर और ये नंबर का मल्टीप्लाई कितना है, प्रोडक्ट कितना है, 124। तो यहां मैं एक बात लिखूंगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। क्या लिखूंगा दोस्तों, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब मुझे क्वेश्चन की जरूरत नहीं है, बस इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है। तो भाई x माइनस फाइव इंटू में क्या, इंटू में 40 minus x is equal to 124। ये क्वेश्चन कह रहा है मुझे, ठीक है ना। तो देखो अब मैं मल्टीप्लाई करता जा रहा हूं, कैसे कैसे करेंगे मल्टीप्लाई। x का मल्टीप्लाई होगा 40 के साथ, x का मल्टीप्लाई किसके साथ होगा, 40 के साथ, तो क्या बनेगा दोस्तों, 40x, ठीक है ना। फिर x का माइनस एक्स के साथ होगा तो क्या बनेगा, माइनस एक्स स्क्वायर। समझ रहे हो बात। X का जब माइनस एक्स के साथ होगा तो मल्टीप्लाई तो क्या बनेगा, माइनस एक्स स्क्वायर। फिर 5 के साथ 40 का बनेगा मल्टीप्लाई, माइनस का 5 है प्लस का 40 है, तो ये बन गया आपका 200। क्या बन गया, 200। फिर minus five into minus x क्या बन गया, ये बन गया आपका plus five x is equal to में कितना, 124। इतनी बात समझ में आ गई आपको। अब हमें इसको क्या करना है दोस्तों, कुछ भी नहीं करना है, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करना है। तो देखो ये 40 है और ये 5 है, क्या बन जाएगा 45, क्या बन जाएगा 45। और ये दो चीजें नेगेटिव है उनको हम पॉजिटिव करेंगे, देखते हैं कैसे करें। देखो माइनस का जो एक्स स्क्वायर है उसको मैं राइट साइड में लेके जा रहा हूं, माइनस का जो एक्स स्क्वायर है इसको राइट साइड में लेके जाएंगे तो देखो ये पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव। इसको ये मान के चलिए कि माइनस का था, इसको इक्वल के लेफ्ट राइट साइड में ले गया तो ये क्या बन गया, पॉजिटिव। अच्छा 200 भी उधर जाके क्या बन गया, पॉजिटिव। 200 उधर जाके क्या बन गया, पॉजिटिव। पहले से वहां क्या पड़ा था, पहले से वहां 124 पड़ा था, ठीक है। 40 और 4 प्लस 5 तो कितना बन गया, 45। ये इधर प्लस का है तो राइट साइड में जाके क्या होगा, माइनस का 45x is equal में क्या बन जाएगा, ज़ीरो। अब एक बात का खास ध्यान रखना दोस्तों, देखिए ये बन गया आपका एक्स स्क्वायर और ये 45x लिखेंगे बीच में और 200 प्लस 124 जो आपका वो है वो आपका हो जाएगा प्लस, तो ये बन जाएगा आपका 324 इक्वल टू ज़ीरो। याद रखना इक्वेशन होती है a x square plus b x plus c is equal to क्या, ज़ीरो। ये आपकी इक्वेशन की क्या होती है, स्टैंडर्ड फॉर्म होती है, ठीक है। अब हमारे पास जो इक्वेशन है वो ये है x square minus forty five x plus three twenty four equal to क्या, ज़ीरो। ये हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्म है। अभी हमें इसका क्या करने हैं, फैक्टर करने हैं। तो फैक्टर इस तरीके से होने चाहिए कि मल्टीप्लाई तो क्या है 324 और ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे क्या है, माइनस का 45। तो बेटा फर्स्ट टर्म सेम और 324 इक्वल टू ज़ीरो यानी कि लास्ट टर्म सेम। यहाँ 45 का फैक्टर्स क्या करेंगे, मैं यहाँ लिख रहा हूँ minus thirty six x minus nine x. Thirty six और नाइन जो है वो माइनस माइनस के लिखे हैं मैंने और दोनों ऐड होंगे, ऐड होने के बाद क्या बनेगा, माइनस फोर्टी फाइव। और माइनस थर्टी सिक्स को माइनस नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा बेटा, प्लस का थ्री सिक्सटी फोर। अब आप इसको अलग पेयर बना लीजिए, इसको एक अलग पेयर बना लीजिए। इस पेयर में से आपको क्या कॉमन दिख रहा है, क्या कॉमन दिख रहा है जल्दी से बोलिए। तो यहाँ से x कॉमन आया, यहाँ बच गया x माइनस थर्टी सिक्स बच गया। यहाँ से माइनस नाइन कॉमन आया, यहाँ से बच गया x माइनस थर्टी सिक्स। भाई थ्री थ्री ट्वेंटी फोर में नाइन का जब डिवाइड करोगे ना तो थ्री थर्टी सिक्स बचेगा इक्वल टू ज़ीरो। आपके ये दोनों ब्रैकेट्स की वैल्यू सेम आनी चाहिए जो कि हमारी सेम आ रही है। तो हम इसको क्या लिखेंगे, x माइनस थर्टी सिक्स और एक लिखेंगे x minus nine equal to zero, ठीक है ना। ये बात समझ में आ गई। तो अब इसके दो पार्ट कर लेते हैं हम। दो पार्ट करते क्या होगा हमारे पास, इसको जब लिखेंगे x minus thirty six equal to zero तो ये थर्टी सिक्स राइट साइड में जाएगा बेटा और x की वैल्यू क्या बन जाएगी, प्लस का थर्टी सिक्स। x की वैल्यू क्या बन जाएगी, प्लस का थर्टी सिक्स। और इसी तरीके से ये माइनस का जो नाइन है ये राइट साइड में जाएगा तो x की वैल्यू बन जाएगी प्लस का नाइन। इसका मतलब क्या है, देखिए इसका मतलब ये है, ये x की वैल्यू थर्टी सिक्स, ये किसकी वैल्यू है, John की। किसकी वैल्यू है, John की। अगर ये John के पास थर्टी सिक्स हैं तो jivanti के पास कितनी होंगी, jivanti के पास होंगी बेटा फोर्टी फाइव माइनस थर्टी सिक्स यानी कि नाइन। समझ रहे हो। दोबारा क्वेश्चन पे लेके चलता हूं आपको। क्वेश्चन में क्या कह रहा था, John and jivanti together है 45 Marbles, दोनों के पास टोटल कितनी थी, 45। अब इस पे आंसर पे आइए आप। अगर John के पास 36 हैं तो jivanti के पास क्या होंगी, 9। और अगर John के पास 9 है तो बेटा jivanti के पास क्या होंगी, jivanti के पास होंगी बेटा 45 माइनस नाइन यानी कि 36। तो यही हमारा आंसर है, एक तो 36 और एक 9, ठीक है ना। एक के पास 36 तो दूसरे के पास 9, और अगर पहले वाले के पास 9 तो दूसरे वाले के पास क्या 36। ये हमारा क्या है, फर्स्ट पार्ट का आंसर है दोस्तों।